स्वागत है आपका अपने YouTube channel DK study point में। आज हम आपके लिए नई वीडियो लेकर के आए हैं जिसमें हम आपको बताएंगे कि आ, Class 12 Geography के जितने भी चैप्टर्स हैं वो हमारे चैनल पे आपको प्रोवाइड कर दिए जाएंगे कुछ समय के अंतराल के अंदर। सो उसकी सीरीज़ में हम सबसे पहला चैप्टर लेकर आए हैं मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र, जो कि हमारी क्लास ट्वेल्थ की जो Geography की फर्स्ट वाली बुक है मानव भूगोल के मूल सिद्धांत, उससे लिया गया है। इसके ऊपर आज चर्चा की जाएगी और इसकी जितनी भी है सारी की सारी वीडियोस आपको हमारे चैनल पे प्ले लिस्ट के अंदर मिल जाएगी। अभी ये इस आ, मतलब सीरीज़ की पहली वीडियो है, तो आज इसको ज़्यादा से ज़्यादा प्यार देना और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करना जो कि इसकी ज़रूरत रखते हैं। तो चलो वीडियो की शुरुआत करते हैं। जैसे कि आप सबको पता ही है कि ये Class 12 Geography का चैप्टर है पार्ट एक, ठीक है। तो सबसे पहले हम इसको शुरुआत करने से पहले हम इस चैप्टर का नाम पे फोकस करते हैं कि कहना क्या चाहता है। तो ये जो बेसिकली नाम है वो कहना चाहता है कि मानव भूगोल प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। तो हमें सबसे पहले पता होना चाहिए कि भूगोल का मतलब क्या होता है, कि भूगोल क्या होता है, तभी तो समझेंगे कि मानव भूगोल क्या होता है। तो जाहिर सी बात है इसी कड़ी में आगे चलते हुए हम आपको बताते हैं कि भूगोल क्या होता है। जो भूगोल का मतलब है वो होता है सिर्फ सिंपली भाषा में पृथ्वी का अध्ययन। जब हम पृथ्वी यानी धरातल के ऊपर किसी भी चीज़ का अध्ययन करते हैं, वो चाहे रासायनिक चीज़ हो, चाहे वो भौतिक चीज़ हो, चाहे वो किसी भी प्रकार की वनस्पति, पेड़ पौधे की पृथ्वी की संरचना किस प्रकार की है, ये सारी चीज़ें इत्यादि जितनी भी हैं वो भूगोल के अंदर आती हैं। जो उसमें पृथ्वी जो है, पृथ्वी के अंदर ये सारी चीज़ें पाई जाती हैं, तो इसके ऊपर जो है उनका एक रिसर्च होता है, अध्ययन होता है, जिसे कि हम भूगोल कहते हैं। और जो भूगोल है वो मेनली दो टाइप्स में है, एक भौतिक भूगोल जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एक मानव भूगोल। अब हम बात करें कि भौतिक भूगोल क्या होता है और मानव भूगोल क्या होता है। उसके ऊपर जो भौतिक भूगोल है उसके अंदर पृथ्वी के स्वरूप का अध्ययन किया जाता है। अब भौतिक से आप समझ रहे हैं ना, फिजिकल यानी फिजिकल यानी कि पहाड़ कहाँ है, पठार कहाँ है, नदी कहाँ है, पृथ्वी की हमारी संरचना कैसी है, उस कोड कहाँ है, मेंटल कहाँ है, हमारी भूपर्पटी कितनी मतलब मोटी है, कितनी पतली है, कहाँ समंदर है, कहाँ चीज़, तो उसके स्वरूप का अध्ययन जो है इसके अंदर आता है। साथ में मैं आपको बता देता हूँ कि जो मानव भूगोल है उसके अंदर क्या आता है। अब आप समझ चुके होंगे कि भौतिक भूगोल के अंदर जो है पृथ्वी की जो संरचना है, उसकी बनावट है, उसका अध्ययन होता है। इसी तरीके से जो है मानव भूगोल जो है उसके अंदर पृथ्वी एवं मानव के मध्य संबंधों का अध्ययन होता है। मतलब पृथ्वी है, उसके बाद ये मानव है, इनके बीच में जो रिलेशन होगा उसका अध्ययन जो है इसके अंदर करने को मिलता है। अब ये कैसे हो जाएगा? अब पृथ्वी है, कुछ अपनी क्रियाएं करती हैं, मानव भी अपनी क्रियाएं करता है, तो उनके बीच में जो संबंध है वो जो है मानव भूगोल कहलाता है। अब पृथ्वी जो है उसके कुछ नियम हैं, कायदे हैं, और जो कि मानव है उस पर क्रियाशील कार्य कर रहा है, क्रिया पूरी वो है। तो उन सब चीज़ों को देख करके जो कि हमारे को मानव भूगोल की कुछ ना प्रमुख परिभाषाएं भी दे रखी हैं, जिनके ज़रिए हम इसको समझेंगे। चलो समझते हैं। मानव भूगोल की कुछ प्रमुख जो हैं परिभाषाएं हैं जिन पर हम चर्चा करते हैं। सबसे पहली परिभाषा जो है रेटजल के अनुसार अगर देखा जाए कि उन्होंने क्या कह रखा है। अगर आप ये मैंने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, इसके भी आपको जो है मतलब पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी और उसके लिए जो है हमारे चैनल को सब्सक्राइब करनी है और डिस्क्रिप्शन में आप जब आप जाएंगे तो हमारे आपको आराम से ये जो है पीडीएफ प्रोवाइड कर दी जाएगी। और दूसरी बात, जो ये रेटजल हैं, ये एक इन्होंने परिभाषा दी है कि मानव भूगोल को समझने के लिए। तो वह क्या कहते हैं, वह कहते हैं मानव भूगोल, जो मानव भूगोल है Human Geography, वो मानव समाज यानी इंडियन मानव मतलब कि ह्यूमन सोसाइटी के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। मतलब कैसे, मानव है और समाज है, समाज किस प्रकार से कार्य करता है और जो आ, मतलब भूगोल है, मानव भूगोल के अंदर मानव समाज के बीच संबंधों का संश्लेषित अध्ययन है। इनके कहने का मतलब है, यह कहते हैं कि जो Human Geography है एक तरीके से आ, इनके बीच के अंदर एक तरीके का जो है संबंध मिलता है। अब जैसे मानव जो है पृथ्वी पर रहता है, उसको इस्तेमाल करता है, इसी तरीके से जो मानव है वो क्या करेगा, पूरी तरीके से उसका दोहन करेगा, कभी कभी उसको पूरा इस्तेमाल करेगा। तो डिफरेंट टाइप्स की जो है इसके अंदर जो है वो मिलती हैं। अभी हम क्या बोलते हैं, तीन तरीके के जो है चीज़ों के बारे में पढ़ेंगे मानव भूगोल में, यानी कि मानव का प्रकृतिकरण, प्रकृति का मानवीकरण। तो उसके अंदर जो है ये और अच्छे से समझ में आएंगे। अभी ये परिभाषाएं हैं, इनको अभी आप ध्यान से देखिए। बाकी फिर कहते हैं सैंपल जो है, ये लेडी हैं, वो कहती हैं सैंपल के अनुसार कि मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी, यानी जो पृथ्वी है वो अस्थिर है, वो अपनी दूरी पे जो है घूमती रहती है और क्रियाशील मानव, मानव जो है क्रियाशील है, किसी न किसी क्रियाकलाप में जो है मानव संलग्न रहता है, चाहे वह खेती करता हो, चाहे कोई और एक्टिविटीज़ में वो इन्वॉल्व हो एक्सेट्रा। बाकी जो है परिवर्तनशील संबंधों का अध्ययन करते हैं। और इसमें क्या है, मानव भूगोल अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील मानव के बीच में क्या है, मानव भूगोल के अंदर क्या है, अस्थिर पृथ्वी और क्रियाशील मानव के बीच में परिवर्तनशील यानी कि जो भी चेंजेस हो रहे हैं उसका अध्ययन जो है इसके अंदर वो किया जाता है। ये सैंपल जी के अनुसार है। बाकी बात करते हैं पॉल पॉल बिडाल डीला ब्लास के अनुसार, वह क्या कहते हैं, वह कहते हैं कि हमारी पृथ्वी को नियंत्रित करने वाले भौतिक नियमों तथा इन पर रहने वाले जीवों के मध्य संबंधों के अधिक संश्लेषित ज्ञान से उत्पन्न संकल्पना को मानव भूगोल कहते हैं। कैसे, यानी हमारी पृथ्वी है, ठीक है, ये जाहिर सी बात आपको दिखाई दे रही होगी हमारी पृथ्वी, और ये जो है क्रियाशील मानव, इनके बीच में जो मतलब जो पृथ्वी के जो भौतिक नियम है, जैसे कि अब हम सपोज करते हैं उदाहरण लेते हैं गुरुत्वाकर्षण बल का। अब जब हम पृथ्वी पर क्यों स्टेबल हैं, क्यों रुक पाते हैं, हम क्यों नहीं गिरते, क्योंकि जो पृथ्वी है उसके अंदर कुछ भौतिक नियम हैं, जो कि इस प्रकार इस पर रहने वाले जीवों के लिए के मध्य संबंध, यानी जो जीव इस पर रह रहा है, क्रियाएं कर रहा है, उनके बीच में पृथ्वी। अब कुल मिलाकर के इन जितनी भी डेफिनेशन है उसका सिर्फ एक ही कंक्लूजन निकल कर आ रहा है कि जो मानव है पृथ्वी पर जो रह रहा है, चाहे वो जीव हो चाहे जंतु हो एक्सेट्रा, और पृथ्वी उस धरातल पर रहने, उनके बीच के जो अध्ययन है, यानी उनकी जो रिसर्च है, उनकी जो बातचीत है, उसके ऊपर जो है ये मानव भूगोल बेस्ड होता है। सो आप होप करता हूँ मैं कि आपको ये जो है समझ में आ गई होगी डेफिनेशन। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि मानव भूगोल की कुछ प्रमुख विचारधाराएं हैं जो कि हम इसमें पढ़ते हैं। इससे मैं भी आपके डिटेल में बताता हूँ। इनका जो मैंने एक फ्लो चार्ट बनाया है उसके हिसाब से मैं बताता हूँ। तीन तरीके की प्रमुख दे रखी हैं विचारधाराएं। एक दे रखी है निश्चयवाद, निश्चयवाद दे रखी है, और निश्चयवाद को ही मानव का प्रकृतिकरण और नियतिवाद के नाम से जाना जाता है। ये जो है तीनों के तीनों एक ही नाम। अगर पेपर में आपके क्वेश्चन आता है इससे तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है। बाकी तो मैं उसके लिए जो है आपके पास वीडियोस लेकर के आऊँगा क्वेश्चन समझाने के लिए। सो, एक पहला तो ये हो गया। दूसरा है संभावनावाद। संभावनावाद को भी मानव का प्रकृतिकरण के नाम से जाना जाता है, तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना। तीसरा जो है नवनिश्चयवाद। अब नवनिश्चयवाद जो है अकेला है, बाकी इससे रिलेटेड हम सारी चीज़ें समझाएंगे आपको। सो, इतनी चीज़ों को आपको गौर करना है कि हम क्या इसमें पढ़ेंगे कि नवनिश्चयवाद की, निश्चयवाद की अवधारणा के बारे में पढ़ेंगे, संभाववाद की अवधारणा के बारे में करेंगे और नवनिश्चयवाद की अवधारणा के बारे में पढ़ेंगे। ये तीन प्रमुख जो है विचारधाराएं हैं, इसके बारे में हम पढ़ेंगे इसमें। सो, पहली जो हमारी अवधारणा है वह है मानव का प्रकृतिकरण और निश्चयवाद और नियतिवाद। ये तीनों जो हैं नाम अलग है परंतु इनका मतलब एक ही है। सो इसके लिए आप इसमें जो है बिल्कुल भी कंफ्यूज ना होइएगा, ठीक है। चलो शुरू करते हैं। इसका पहला पॉइंट कहता है कि इस अवस्था में मानव जो है आदिम जीवन जीता है। कौन सी? आदिम जीवन जीता है। कि मानव क्या करता है इसके अंदर, बिल्कुल आदि मानव टाइप के मान सकते हो, इसमें आदिम जीवन जीता है और सामाजिक विकास भी अत्यधिक आदिम अवस्था में होता है, ठीक है। दूसरा पॉइंट है, अगर आदिम अवस्था में होगा मानव, पुराने ज़माने का होगा, यानी आदिम बिल्कुल आ, मतलब आप समझ सकते हैं कि मैं क्या कह रहा हूँ, स्टोन एज टाइप से कह सकते हैं आप। और बाकी जो है वो उसका प्रौद्योगिकी स्तर भी अत्यधिक निम्न होगा। जाहिर सी बात है जब मानव मानव अगर निम्न स्तर का है या फिर आदिम ज़माने का है, उसके बाद जो है उनकी सोसाइटी भी उस हिसाब के अत्यधिक आदिम अवस्था में होगी। और अगर सोसाइटी आदिम अवस्था में होगी तो प्रौद्योगिकी भी जो है अत्यधिक कम होगी। और साथ में बात करी जाए तो इसे पर्यावरणीय निश्चयवाद के नाम से जाना जाता है, जो कि मैंने आपको ऊपर बताया। इसको पर्यावरणीय निश्चयवाद के नाम से भी जाना जाता है। इसमें जो मानव है पूर्ण रूप से जो है प्रकृति पर निर्भर होता है। अगर प्रकृति पर निर्भर होगा तो जाहिर सी बात है वो क्या करेगा, इसमें क्या होगा, अधिक अधिकतर जनसंख्या क्योंकि प्रकृति पर निर्भर है, इसीलिए जो ज़्यादातर जनसंख्या है वो कृषि कार्यों में, शिकार में मत्स्य पालन इत्यादि, पशुपालन इत्यादि में संलग्न होता है और साथ में यह है जो है प्रकृति की पूजा इत्यादि करता है, क्योंकि मानव इसमें प्रकृति से डरता है, क्योंकि प्रकृति जो है मानव पर हावी है। अब आपको मैं समझाने के लिए इसकी ट्रिक भी बताऊंगा कि आपको किस तरीके से इसको याद रख सकते हैं, ठीक है। और जब ये प्र, प्रथम प्राथमिक कार्यों में जब मानव संलग्न होगा तो जाहिर सी बात है पर्यावरणीय प्रदूषण जो है बहुत कम होगा और संसाधनों का दोहन भी बहुत कम होगा, अपेक्षाकृत कम होगा। जाहिर सी बात है अगर आप जैसे टेक्नोलॉजी का यूज़ नहीं करेंगे, स्कूटर बाइक ये सब चीज़ें नहीं चलाएंगे, गाड़ियाँ नहीं चलाएंगे, टेम्पो ट्रक्स नहीं चलेंगे, तो क्या होगा, जाहिर सी बात है जो पर्यावरणीय प्रदूषण है वो कम होगा और संसाधनों को हम निकाल ही नहीं रहे, इस्तेमाल ही नहीं कर रहे पेट्रोल वगैरह जैसे ये सारी चीज़ें, तो जाहिर सी बात है कि हमारे संसाधनों का दोहन दोहन भी बहुत कम होगा। इसी की मतलब अगर क्रम में चलते रहें तो प्रकृति का मानवीकरण जो है अगली संभववाद की जो है अवधारणा, और जो ये है संभव भाव की अवधारणा, इसको प्रकृति का मानवीकरण के नाम से भी जाना जाता है और इसे संभववाद के नाम से भी जाना जाता है। अब इसका जो पहला पॉइंट है उसमें बताते हैं कि इस संकल्पना को संभववाद के नाम से जाना जाता है, जैसे कि मैंने आपको ऊपर बता ही दिया है। और इसमें जो है प्रकृति अवसर देती है मानव को, और मानव क्या करता है, उन अवसरों को प्राप्त करता है, उनका इस्तेमाल करता है, प्रयोग करता है, उसके बाद अपना जो है उच्च प्रौद्योगिकी विकास करता है। अब पिछली वाली अवधारणा में क्या था कि मानव जो है आदिम व्यवस्था में होता है, जिस वजह से क्या बोलते हैं उसकी जो सोसाइटी होती है वो भी बहुत आदिम अवस्था की होती है। अब इसमें क्या है, संभववाद में मतलब है संभावनाएं बनी, प्रकृति ने अवसर दिए, अवसर दिए तो मानव ने उन अवसरों का इस्तेमाल किया, उच्च प्रौद्योगिकी विकास किया यानी टेक्नोलॉजिकल डेवलपमेंट किया, और धीरे धीरे मानव क्या करता है पूर्ण रूप से समाज को अपनी आवश्यकताओं के अनुसार ढाल लेता है। अब मानव को जो है आ, उस पहले ज़माने में पंखे, कूलर, एसी ये नहीं हुआ करते थे, परंतु बाद में संभववाद की अवधारणा आई तो क्या हुआ, लोगों ने पेट्रोल डीजलों का इस्तेमाल करा, संसाधनों का इस्तेमाल करा, कूलर पंखे बनाए, एसी बनाए, गाड़ी बनाई, कार बनाई। उनने क्या करा, उस प्रकृति को अपने हिसाब से ढाल लिया। पहले जो है लंबी दूरी तय करने के लिए बहुत समय लगा करता था, परंतु अब ऐसा नहीं है, क्योंकि संसाधनों का इस्तेमाल करा, उसके लिए जो है उन संसाधनों का इस्तेमाल करके अपनी अकॉर्डिंग जो है मानव ने इसको अनुसार जो है ढाल लिया, ठीक है। और अगली आती है कि इस स्थिति में जो है प्रकृति का मानवीकरण हो जाता है। अब प्रकृति का मानवीकरण कैसे होता है, मानव जो है प्रकृति पर अब हावी हो जाता है। पहले जो है प्रकृति का मानव का प्रकृतिकरण होता था, यानी प्रकृति जो है पहले फिर मानव पर हावी होती थी, परंतु संभववाद की अवधारणा से मानव जो है प्रकृति पर हावी हो जाता है और उसका जो है पूर्ण रूप से इस्तेमाल करने लग जाता है। इस स्थिति में प्रकृति का जो है मानवीकरण हो जाता है और इस स्थिति में पर्यावरणीय प्रदूषण जो है अत्यधिक हो जाता है। उस समय तो प्राइमरी सेक्टर में लगा रहता था, बाकी अगर जो है द्वितीय सेक्टर, तृतीय, द्वितीय क्रियाएं होने लगी, तृतीय क्रिया होंगी, तो जाहिर सी बात है पर्यावरणीय प्रदूषण तो बढ़ेगा, संसाधनों का दोहन होगा अधिक, वो भी समझ में आती है। तीसरा जो है, जब संसाधनों का दोहन अधिक होगा तो जनसंख्या आदि जैसी समस्याएं भी उत्पन्न हो जाएंगी, और जो जनसंख्या जैसी समस्याएं वो उत्पन्न होंगी तो जाहिर सी बात है संसाधनों पर दबाव पड़ेगा। ठीक है जी। बाकी तीसरी अवधारणा है, तीसरी अवधारणा है नवनिश्चयवाद की। और नवनिश्चयवाद का मतलब होता है कि निश्चयवाद प्रकृति वाला, इसके अंदर जो है सारी बातें जो है बिल्कुल आप अभी डीप समझिएगा कि इस संकल्पना को पहले देखिए किसने दिया। इस संकल्पना को ग्रिफिथ टेलर ने दिया, प्रस्तावित किया, ठीक है। और उन्होंने इसे क्या, किस सिद्धांत के तौर पर बताया, रुको और जाओ की निश्चयवाद का नाम दिया। इन्होंने क्या करा, रुको और जाओ निश्चयवाद का इसे नाम दिया। और दूसरी इस संकल्पना को उन्होंने एक उदाहरण लेकर के समझाया, लाल बत्ती यानी रुको, यानी कि रेड लाइट से समझाया, जिसमें तीन बत्तियाँ होती है, लाल बत्ती, पीली बत्ती, हरी बत्ती। इसी तरीके से इन्होंने कहा लाल बत्ती यानी रुको, और क्योंकि रुकने का मतलब संकेत दे रही है कि अभी संसाधनों का दोहन अधिक हो गया है, अभी रुक जाइए। पीली बत्ती मतलब अब इनको यूज़ करने के लिए तैयार हो जाइए। और हती हरी बत्ती का मतलब है संकेत दे दे कि पूर्ण रूप से ये समस्या जो है ख़त्म हो गई है और जो है आप इन संसाधनों का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसलिए उन्होंने कहा कि प्रकृति अधिक संसाधनों के दोहन पर रुकने का संकेत देती है तथा पीली बत्ती जब आती है तो वह उसकी पूर्ति होने पर तैयार रहने का संकेत देती है तथा अंत में जब इसकी अनुमति जो है ये पूर्ण हो जाते हैं तो अनुमति देती है कि आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। और इस संकल्पना में, इस संकल्पना को जो है सतत पोषणीय विकास की बात माना जाता है कि हमें जब ये मतलब ये है इस अवधारणा को जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट के तौर पर माना जाता है, क्योंकि हमें क्या करना, सस्टेनेबल डेवलपमेंट का मतलब क्या है, संसाधनों या चीज़ों का इस प्रकार से इस्तेमाल करो कि जो भावी पीढ़ी भी इसका इस्तेमाल कर सके, मतलब आने वाली हमारी पीढ़ियाँ जो है उसका इस्तेमाल कर सकें। सो अभी इतना ही है। और क्या बोलते हैं, इनकी कुछ एक डायग्राम है उसको और मैं समझाता हूँ। टेबल दे रखी है हमारी की एनसीईआरटी की बुक में। अब इसमें जो टेबल है इसमें बताते हैं कि मानव भूगोल एवं सामाजिक विज्ञानों के सहयोगी अनुशासन। सो इसके अंदर जो है आप बात करी थी ना कि मानव भूगोल एवं प्रकृति एवं विषय क्षेत्र। अब प्रकृति तो आपने समझ ली उसका नेचर किस प्रकार से है, अब उसके विषय क्षेत्र के बारे में जानते हैं कि उसका विषय क्षेत्र जैसे है किस प्रकार से मानव भूगोल का जो है क्षेत्र ये कहाँ तक विकसित है, कहाँ तक फैला हुआ है। तो उसमें जो है सामाजिक भूगोल आता है और नगरीय भूगोल आता है और राजनीतिक भूगोल आता है। अब इसके अंदर जो है आप देखेंगे और राजनीतिक भूगोल हो गया और जनसंख्या भूगोल हो गया और आवास भूगोल हो गया और आर्थिक भूगोल हो गया। इस तरीके की जो है इसके क्षेत्र हैं। अब क्षेत्र के उप क्षेत्रों के बारे में बात कर लेते हैं थोड़ी सी। अब जैसे बात करी जाए आ, जाहिर सी बात है सामाजिक भूगोल के बारे में। सामाजिक भूगोल के जो है इतने सारे विषय आते हैं, जैसे कि व्यवहारिक भूगोल, समाज कल्याण का भूगोल, आकाश का भूगोल, अवकाश भूगोल, सांस्कृतिक भूगोल, लिंग भूगोल, ऐतिहासिक भूगोल, चिकित्सक भूगोल। ये सारे जो विषय हैं इसके उपक्षेत्र के अंदर आते हैं। मतलब अगर बात करी जाए सब स्कोप्स के अंदर कह सकते हैं। बाकी जो है इसमें बात करी जा रही है राजनीतिक भूगोल के अंदर निर्वाचन भूगोल, सैन्य भूगोल, ये इसके अंदर आते हैं। बाकी जनसंख्या भूगोल वगैरह इनके कोई वो नहीं है उपक्षेत्र। बाकी आर्थिक भूगोल की अगर बात करी जाए तो इसमें जो है संसाधन भूगोल, कृषि भूगोल, उद्योग भूगोल, विपणन भूगोल, पर्यटन भूगोल, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार भूगोल इत्यादि जो है इसके अंदर सम्मिलित हैं। सो इतना ही आज के लिए वीडियो में था टॉपिक में। सो अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो हमारे वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं और सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें, जिससे कि आने वाली जितनी भी हमारी वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच जाए, क्योंकि हम अब रेगुलरिटी में वीडियोस डालेंगे और पूरी जो है अपनी Geography कवर करेंगे। बाकी आने के लिए टेस्ट सीरीज़ वगैरह भी बहुत से उसमें चलाएंगे। सो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए। धन्यवाद, मिलते हैं इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।